हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी प्यारी सी खुशी और आज मुझ आज मैं आपको सिखाऊंगी कि दो matrix की addition कैसे करते हैं, matrix की एडिशंस कैसे होती है। जिस स्टूडेंट को matrix row एंड कॉलम की इंफॉर्मेशन है उसके लिए तो ईजिली है कि मैं उसके लिए कहूँगी कि लेट कर लो हमारे पास एक ए matrix है जिसका ऑर्डर है हमारे पास one by two and B matrix है जिसका ऑर्डर है हमारे पास वन बाय टू और इसमें जो एलिमेंट्स आएंगे वो मैं लेती हूँ A one one, A one two और इधर लेती हूँ B one one, B one two, ठीक है। और इसमें addition, तो फिर दो matrix की addition कैसे होगी, वो ऐसे होगी कि हमारा ए वन वन जो फर्स्ट एलिमेंट है वो ऐड हो जाएगा बी के फर्स्ट एलिमेंट से और जो हमारा सेकंड एलिमेंट है ए का वो ऐड हो जाएगा बी के सेकंड एलिमेंट से, और इनका ऑर्डर क्या होगा, जो ए और बी का ऑर्डर है, ठीक है। तो हमें एक matrix मिल जाती है सी जो addition होकर आती है और एलिमेंट ऐसे ऐड होते हैं इसके। ये सिंपल मेथड हो गया कि addition दो matrix की कैसे होती है। और इसमें नोटिस वाली बात ये है कि जो हमारी दो matrix होंगी ए एंड बी, उनका ऑर्डर जो होगा वो सेम होना चाहिए, तभी हमारी addition पॉसिबल है। और इन ए और बी का जो ऑर्डर होगा वही हमारी addition matrix जो होगी, addition करके आई है, उसका भी ऑर्डर सेम ही होगा। और जिस बच्चे को पता नहीं है कि matrix का ऑर्डर, matrix क्या होता है, उसका ऑर्डर क्या होता है, row क्या होते हैं, उसमें कॉलम क्या होते हैं, उस बच्चे के लिए बहुत इजी है समझाना। उसको भी मैं समझा सकती हूँ। वो ऐसे मैं उसको कहूँगी कि हम, मैं जैसे एक शॉप पर गई हूँ और वहाँ पर जाकर मैंने पेन लिए, सात पेन लिए और वहाँ पर मैंने नोटबुक्स भी ली, ठीक है। ये लिए मैंने नोटबुक्स, दस नोटबुक्स ले लिए और ठीक है, ये हमारे साथ पेन है और दस नोटबुक्स हैं। और वो भी मेरे साथ एक शॉप, वही उसी शॉप पर जाता है, उसने भी दो पेन ले लिए और तीन मोर नोटबुक्स ले लिए हैं, दो पेन और तीन नोटबुक्स। अगर हम बोलें कि हमने टोटल नंबर ऑफ, मैंने और उसने मिलकर टोटल नंबर ऑफ कितने पेन लिए हैं, कितने नोटबुक्स लिए हैं, तो वो कैसे होगा। तो कितने पेन लिए हैं हमने, ये पेन हो गए और ये नोटबुक्स। कितने नंबर ऑफ पेन लिए हैं हमने, सेवन प्लस टू। कितने नंबर ऑफ नोटबुक्स लिए हैं, टेन प्लस थ्री। ये हमारे क्या है, पेन, ये क्या है हमारी नोटबुक्स। पेन में पेन वाले नंबर ऐड हो गए, नोटबुक्स में नोटबुक्स वाले नंबर ऐड हो गए। तो हमारे टोटल नंबर ऑफ पेन कितने आ गए हैं, सेवन प्लस टू। तो addition ऑफ matrix आपको पता लग गया होगा कि कैसे होती है। बहुत सिंपली मैंने बता दिया है ईजिली मेथड से, आपको बहुत ईजी से समझ आ गया होगा। बस आज की वीडियो हमारा इतना ही। मुझे सुनने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.